नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारत और इंग्लैंड के बीच लॉर्ड्स में पांच मैचों की टेस्ट सीरीज का दूसरा मुकाबला खेला गया। इस मुकाबले में इंग्लैंड कप्तान Joe Root ने शतक ठोककर शानदार बल्लेबाजी का नजारा पेश किया, लेकिन खेल के तीसरे दिन लंच के बाद कुछ ऐसा हुआ जिसने हर किसी को हैरान कर दिया। दरअसल हुआ यूं कि लंच के बाद जब भारतीय टीम फील्डिंग करने के लिए वापस से मैदान में पहुंची तो खिलाड़ियों के साथ एक शख्स भी ठीक टीम इंडिया की जैसी jersey पहनकर मैदान में घुस आया। वो शख्स बिल्कुल खिलाड़ी के वेश में था। शख्स की टी-शर्ट पर पीछे नाम जार्वो लिखा हुआ था। दरअसल वो शख्स टेस्ट मैच में भारतीय खिलाड़ियों के लिए फील्डिंग करना चाहता था। यही कारण था कि लंच के बाद वो भी खिलाड़ियों के वेश में मैदान के अंदर आ गया और फील्डिंग करने की तैयारी करने लगा। सबसे हैरान कर देने वाली बात ये थी कि सुरक्षा बलों को भी इसकी जरा सी भी भनक नहीं लगी कि कोई टीम इंडिया के वेश में मैदान के अंदर घुस आया है। इसके बाद टीम इंडिया के कुछ खिलाड़ियों को इसकी भनक लगी और उन्होंने इसकी ओर इशारा किया। इसके बाद एक सुरक्षाकर्मी दौड़ता हुआ उसके पास आया और उन्हें मैदान से बाहर जाने के लिए कहने लगा, लेकिन वो शख्स कहने लगा, मैं टीम इंडिया की jersey पहनी है और मैं यहीं खेलूंगा। इसके बाद चार पांच सुरक्षा गार्ड और आए और उसे पकड़कर वापस मैदान से बाहर ले जाने लगे। वो शख्स काफ़ी मजाकिया हरकत कर रहा था, जिसे देखकर भारतीय खिलाड़ी भी अपनी हंसी नहीं रोक पाए। यहाँ तक कि Mohammed Siraj तो खिलखिलाकर हंसते हुए देखे गए। आपको बता दें, ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेजी से वायरल हो रहा है। बात करें दूसरे टेस्ट मैच के तीसरे दिन की, तो इस दिन Joe Root का जलवा देखने को मिला। उन्होंने अपने टेस्ट करियर का बाईसवां शतक लगाया। पहले टेस्ट मैच में भी रूट ने शतक जमाकर इंग्लैंड को एक करारी हार से बचा लिया था। लंच के बाद हालांकि बेयरस्टो का विकेट जल्द ही गिर गया था, लेकिन रूट ने एक छोर को संभाले रखा था और इस दौरान टेस्ट करियर में अपने 9000 टेस्ट रन भी पूरे किए। आपको बता दें, इस साल Joe Root अब तक पांच टेस्ट में शतक लगा चुके हैं। वहीं भारत के खिलाफ जहां एक दोहरा शतक, वहीं अब तक दो शतक भी वो जड़ चुके हैं। वहीं लगातार दूसरी पारी है जब Joe Root ने शतक लगाया है। टीम इंडिया ने तीन सौ चौंसठ रन अपनी पहली पारी में बनाए थे। वहीं इंग्लैंड की टीम ने एक सौ छह ओवर के खेल के बाद पांच विकेट के नुकसान पर तीन सौ बत्तीस रन बना लिए थे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे वन इंडिया के साथ।